हाय दोस्तों, आज मैंने ब्रेकफास्ट में बनाया mysore masala dosa, जो इतना ज़्यादा टेस्टी बनाना कि मुझे लंच भी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी और हर लोगों ने यहाँ पे चार से पाँच dosa खा गए। तो सबसे पहले हम बनाने वाले रेड चटनी। उसके लिए मैंने दो काश्मीरी लाल मिर्च, नॉर्मल चार लाल मिर्च और यहाँ पे सोक किया हुआ इमली ऐड कर दिया। आप चाहे तो नॉर्मल इमली भी ले सकते हैं। और इसे आधा घंटा के लिए मैंने छोड़ दिया। अब उबले में आलू पाँच से छः लेके अच्छे थोड़ा मिक्स कर दिया। और सबसे पहले हम आलू मसाला तैयार करेंगे। तो एक पेन में हम तेल लेंगे, अब जाएगा जीरा और अब जाएगा राई और अब हम यहाँ ऐड करेंगे कुछ कड़ी पत्ते और हरी मिर्ची। हरी मिर्ची, ये आलू मसाला है ना, ये डोसे की तो जान ही है। तो अब हम इसे हल्का फ्राई कर लेंगे। अब जाएगा सब्जी के कट, जैसा कटा हुआ प्याज। तो अब जो लंबे लंबे टुकड़ों में मैंने कट किया, इसे हल्का हम भून लेते हैं। और अब जाएगा हल्दी का पाउडर और थोड़ा ब्लैक पेपर का पाउडर। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, इसका जब ये हल्का रेड हो जाए बस का इनफ है। तो अब हम यहाँ ऐड करेंगे नमक और इसे अभी हम फिर से भून लेंगे। जब मैं यहाँ हैदराबाद आई थी ना, तो ये dosa ना मुझे इतना ज़्यादा पसंद है कि सप्ताह में मैं दो बार बाहर जाके खा लेती थी। तो मैंने सोचा घर में ट्राई करती हूँ और इतना अच्छा बना कि क्या बताऊँ। तो मैंने यहाँ उबले मिक्स के आलू ऐड कर दिया और इसे अब हम हल्का भून देते हैं अच्छे से। और ये भूनने के बाद अब जाएगा हरा धनिया, जो ये आलू मसाला के टेस्ट को और भी बढ़ा देगी। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं और अब हम बनाएंगे रेड चटनी, जो हम सेव सोक करके रखे थे। तो मैंने फिर से पेन में तेल गरम किया और अब ऐड कर दिया जीरा। अब जाएगा कड़ी पत्ता और कड़ी पत्ता ऐड करने के बाद अब जाएगा कुछ लहसुन की कलियां और एक मीडियम साइज़ का प्याज जो मैंने बड़े टुकड़ों में कट कर लिया। इसे हम एकदम हल्का भून लेते हैं, हैं और तेज़ ताव में हम भूनेंगे। तो और ये जो सोक किया हुआ मैंने मिर्ची और इमली रखा था ना, वो अब हम एक मिक्सर जार में ऐड कर देते हैं। और इसे ऐड करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो मैंने प्याज भुना था ना, वो हम हमें ऐड कर देना है। और इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद जाएगा छोटे छोटे टुकड़ों में नारियल और फुटा हुआ चना दाल और नमक। और अब जो मैंने पानी बचा था ना, जिसमें मैंने सोक किया था, वो डालने के बाद इसे पीस लेते हैं। और ये देखिए, ये गाढ़ी रेड चटनी मार्केट जैसी बिल्कुल भी तैयार हो गई है, जो पूरी चटाकेदार है। तो यहाँ है मेरा dosa का बैटर, इसका लिंक आप चाहें तो देख सकते हैं, मैंने लिंक में डाल दिया है। और अब हम इसे dosa के तावा में इसे अच्छे से फैलाना है हमें, आ, अच्छे से हमें फैला लेना है और लो टू मीडियम फ्लेम में हम इसे पकाएंगे। तो यहाँ पे हम तेल या घी कुछ भी लगा लें। और अब, अब हम क्या करना है, रेड चटनी हमें एकदम अच्छे से फैला लेना पूरे dosa में। ये रेड चटनी फैलाने से ना ये mysore masala dosa का तो टेस्ट ही बढ़ जाता है। और ये आलू मसाला अब हम डाल देंगे। यहाँ जाएगा बारीक कटा हुआ प्याज।
और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब हम dosa को पकने देंगे जब तक dosa का कलर हल्का रेड ना हो जाए। तो ये देख सकते हैं मेरा dosa तैयार हो गया और कितना बढ़िया बना है। तो आप इसे रेड चटनी, वाइट चटनी के साथ सर्व कर लें और इस dosa को ज़रूर ट्राई करें। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज के लिए thank you.